Hi friends, welcome to Target JSSC. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं झारखंड जीके और करंट अफेयर पार्ट टू। इसके पहले पार्ट वन वीडियो अपलोड हो चुका है, अगर आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया गया है, आप वहां पर जा कर के वीडियो देख सकते हैं। तो यहां पर हम जीके भी आपको बताने वाले हैं और करंट अफेयर भी आपको बताने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो पहला क्वेश्चन है, उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, फिर बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि हमारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको आसानी से प्राप्त हो सके और आप झारखंड के एग्जाम्स की तैयारी बेहतर कर सके। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा पहला क्वेश्चन है, गुमानी नदी का उद्गम स्थल कौन सा है। तो यहाँ पर गुमानी नदी का उद्गम स्थल पूछा गया है, तो ये कहाँ का उद्गम स्थल है गुमानी नदी का, ये बताना आपको। यहाँ पर देख सकते हो ऑप्शन हमारे पास जो है अमरकंटक की पहाड़ी, राजमहल की पहाड़ी, और यहाँ पर सी जो है आपका त्रिकुट पहाड़ी, डी आपका है छोटा नागपुर का पठार। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, राजमहल की पहाड़ी आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए जो कि दूसरा नंबर है, धनबाद किस रेलवे क्षेत्र में आता है। तो यहाँ पर धनबाद रेलवे के बारे में पूछा गया कौन सा क्षेत्र है इनका। पहला ऑप्शन हमारे पास है उत्तर पूर्व रेलवे गोरखपुर, बी है आपका पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर, सी आपका है पूर्वी रेलवे कोलकाता और डी आपका है दक्षिण पूर्व रेलवे कोलकाता। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर, आपका ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। कई बार ये भी पूछा जाता है कि रांची रेलवे स्टेशन जो है किस रेलवे क्षेत्र के अंतर्गत आता है, तो आपको क्या याद रखना है, आपको याद रखना है दक्षिण पूर्व रेलवे कोलकाता। दक्षिण पूर्व रेलवे कोलकाता जो है ये रांची जो है स्टेशन ये इसी के अंतर्गत आता है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं थ्री नंबर जो कि हमारा है, नवनिर्मित झारखंड राज्य की पहली सरकार निम्नलिखित में से किस पार्टी, राजनीतिक पार्टी की थी। तो यहाँ पर जब झारखंड राज्य का गठन किया गया था पंद्रह नवंबर दो हज़ार को, तो यहाँ पर सबसे पहला जो सरकार बना वो कौन सा पार्टी का था ये पूछा गया है। पहला जो ऑप्शन हमारे पास है झारखंड मुक्ति मोर्चा, बी आपका है भारतीय जनता पार्टी, सी आपका है झारखंड विकास मोर्चा और डी आपका है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, भारतीय जनता पार्टी बीजेपी। बीजेपी से कौन बने थे, बाबूलाल मरंडी। आप सभी जानते हैं बाबूलाल मरंडी झारखंड के पहले मुख्यमंत्री थे और वो जो हैं बीजेपी से, बीजेपी राजनीतिक दल से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं चार नंबर, झारखंड के निम्नलिखित में से कौन से जिले में सबसे अधिक ग्रेफाइट रिजर्व पाया गया है? यहाँ पर झारखंड का कौन सा जिला है जहाँ पर सबसे अधिक जो है ग्रेफाइट रिजर्व पाया गया है? पहला ऑप्शन हमारे पास है गुमला, बी आपका है पलामू, सी आपका है सिंहभूम और डी आपका है धनबाद। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका? पलामू आपका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए सबसे अधिक जो है ग्रेफाइट आपका पलामू में पाया जाता है, लेकिन लातेहार और गढ़वा, लातेहार और गढ़वा में भी ये जो है कुछ मात्रा में पाई जाती है, लेकिन सबसे अधिक अगर बात करें तो पलामू में ही सबसे ज़्यादा ग्रेफाइट पाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं। एक चीज़ और इनके बारे में आपको जानना चाहिए, और टोटल जो भंडार अभी झारखंड के पास जो है ग्रेफाइट का तो 0.38 मिलियन टन अभी टोटल भंडार है ग्रेफाइट का झारखंड के पास। यहाँ पर देखिए पांचवा नंबर, झारखंड तीरंदाजी संघ का अध्यक्ष किसे चुना गया है? अभी देख सकते हैं हाल ही में ये जो है इनको जो है अध्यक्ष चुना गया है। तो ये जो है आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन है। करंट अफेयर का सेशन जो है हमारे चैनल पर चल रहा है, और अगर आप उन वीडियो को नहीं देखें तो ज़रूर देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा झारखंड current all video current affair का लिखा हुआ, तो वहाँ पर जाकर के आप सारे वीडियो को देख सकते हैं करंट अफेयर वाले। तो यहाँ पर देखिए दीपिका कुमारी, अर्जुन मुंडा, सीपी चौधरी और डी आपका है सुदेश महतो। तो यहाँ पर जो है आपका अर्जुन मुंडा सही उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अर्जुन मुंडा आपका सही उत्तर हो जाएगा। जानते हैं कि अभी 2019 में लोकसभा का चुनाव भी हुआ है और इनको जो है अभी कैबिनेट मिनिस्टर भी बनाया गया है जनजातीय मामलों की। और यहाँ पर देख सीपी सिंह जो हैं आपके, आप सभी जानते हैं, ये जो है नगर विकास मंत्री हैं आपके। सी नंबर यहाँ पर देख सकते हैं, छः नंबर जो क्वेश्चन हमारा, दाल भात योजना का नाम परिवर्तित कर क्या कर दिया गया है? तो दाल भात योजना जो चलता था पाँच रुपये वाला, इसका नाम बदल दिया गया है और ये जो है 2017 के आसपास ही इसका नाम बदल दिया गया था। तो अभी फिलहाल इसका नाम क्या है तो देख सकते हैं, पहला ऑप्शन मुख्यमंत्री कैंटीन योजना, बी आपका है बिरसा भोजन योजना, सी आपका है मुख्यमंत्री व्यंजन योजना, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये आपका मुख्यमंत्री कैंटीन योजना आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, सातवां नंबर जो कि हमारा है, किस राज्य सरकार ने कुड़ुक को आधिकारिक भाषा का दर्जा दिया है? तो कुड़ुक भाषा आप सभी जानते हैं झारखंड से संबंधित है, तो इसे जो है कौन सा राज्य ने आधिकारिक भाषा का दर्जा दिया है? तो ये जो है देख सकते हो ऑप्शन हमारे पास है पश्चिम बंगाल, बी आपका मध्य प्रदेश, सी आपका उड़ीसा और डी आपका झारखंड। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका? पश्चिम बंगाल जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। और ये इनको जो है आधिकारिक भाषा का दर्जा मिला कब है? तो 2018 में ही इनको जो है आधिकारिक भाषा का दर्जा मिल गया है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए जो कि आठ नंबर है हमारा, झारखंड में प्रथम परमवीर चक्र की उपाधि से किसे गौरवान्वित किया गया था? तो सबसे पहले झारखंड के कौन से वीर सपूत को जो है परमवीर चक्र दिया गया है, यही क्वेश्चन पूछा गया है। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में भी पूछा गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, पहला ऑप्शन हमारे पास है अल्बर्ट एका, बी आपका है रणधीर प्रसाद वर्मा, सी आपका है बिरसा मुंडा और डी आपका है जयपाल सिंह मुंडा। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर ये अल्बर्ट एका आपका सही उत्तर हो जाएगा। इनको जो है लॉन्स नायक के नाम से भी जाना जाता है, लॉन्स नायक के नाम से भी इनको जाना जाता है। और इनका जन्म जो है 27 दिसंबर का, 27 दिसंबर उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ बयालीस को हुआ था। और ये जो है जब भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था 1971 में, तब जो है ये शहीद हो गए थे। उसके पश्चात जो है मरने के बाद जो है इनको जो है परमवीर चक्र से नवाजा भी गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है 9 नंबर देख सकते हैं, झारखंड में तांबे का कुल भंडारण कितना है? तो तांबे का कुल भंडार पूछा गया है झारखंड में। पहला ऑप्शन हमारे पास है 98 मिलियन टन, दूसरा है 112 मिलियन टन, तीसरा है तीन हज़ार सात सौ अंठावन मिलियन टन और आपका यहाँ पर देख सकते हैं लास्ट जो ऑप्शन है 70 मिलियन टन। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका? आपका सही उत्तर हो जाएगा 112 मिलियन टन जो है फिलहाल अभी हमारे झारखंड के पास तांबे का कुल भंडार है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर है। देखिए यहाँ पर हम आपको करंट अफेयर भी बता रहे हैं और जीके भी बता रहे हैं, तो वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, आप समझ सकते हैं। देखिए यहाँ पर दसवां जो क्वेश्चन हमारे पास है, मारंग गोमके के नाम से कौन जाना जाता है या फिर किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है, इसीलिए ये क्वेश्चन जो है मैं आप लोगों पर छोड़ता हूँ, लेकिन इसके बारे में काफ़ी यहाँ पर डिटेल निकल के आता है आपके पास। तो ये जो है इनके बारे में आप पूरा लिखें, मारंग गोमके किनको कहा जाता है, क्या रिलेशन है इनका झारखंड से। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए ग्यारह नंबर, जयपाल सिंह एक रोमांचक अनकही कहानी पुस्तक किसने लिखी है? जयपाल सिंह एक रोमांचक अनकही कहानी काफ़ी फेमस ये जो है पुस्तक रही है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? यहाँ पर देख सकते हैं पहला ऑप्शन महुआ मांझी, बी आपका बलबीर दत्त, सी आपका जगदीश त्रिगुनायत और डी आपका है नलिन वर्मा होगा यहाँ पर। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option number B Balbir Dutt. Balbir Dutt को जो है पद्मश्री सम्मान से भी नवाजा गया है। जयपाल सिंह जो है झारखंड से काफ़ी जो है ये फेमस व्यक्ति हैं, जैसा कि मैंने पहले ही आपको बताया कि इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो इसके बारे में आप नेक्स्ट वीडियो में हम आपको पूरा बताएंगे डिटेल्स के साथ, एक स्पेशली इनके लिए वीडियो हम लाने वाले हैं, तो आप ज़रूर देखिएगा। बारहवां क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, झारखंड में नगर निगमों की संख्या कितनी है? अभी टोटल झारखंड में नगर निगम कितने हैं? पहला ऑप्शन चार है, दूसरा ऑप्शन पाँच है, सी आपका छः और डी आपका नौ है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा नौ। अगर पूछा जाए झारखंड का सबसे नवीनतम मतलब नया नगर निगम कौन सा है, तो गिरिडीह। गिरिडीह का जो नगर निगम है सबसे जो है नवीनतम आपका जो है नगर निगम है। और अभी तक जो है टोटल कितने हैं? नौ हैं। तो ये सारे चीज़ आपको याद रखने हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह देख सकते हैं, झारखंड राज्य का ग्रामीण क्षेत्रफल कितना है? पहला ऑप्शन हमारे पास है उन्यासी हज़ार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर, बी आपका अठहत्तर हज़ार नौ सौ उन्नीस वर्ग किलोमीटर, सी आपका है सतहत्तर हज़ार नौ सौ बाईस वर्ग किलोमीटर और डी आपका एक हज़ार सात सौ बानवे वर्ग किलोमीटर। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सतहत्तर हज़ार नौ सौ बाईस वर्ग किलोमीटर जो है आपका ग्रामीण है। जबकि अगर टोटल क्षेत्रफल बात करें अगर झारखंड का तो उन्यासी हज़ार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, निम्न में से किन्हें 2019 में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? पहला ऑप्शन हमारे पास है करिया मुंडा, बी आपका बुलू इमाम, सी आपका जमुना टुडू और डी आपका है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? करिया मुंडा आपका सही उत्तर हो जाएगा। वहीं बात करें अगर ये तीनों ऑप्शंस के बारे में तो इनको जो है पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है। कौन कौन? बुलू इमाम, जमुना टुडू, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी, ये तीनों लोगों को। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए पंद्रह नंबर जो कि हमारा है, झारखंड में जनजातियों द्वारा कौन सा एक ऐसा त्यौहार है जो बारह वर्ष में एक बार मनाया जाता है? पहला ऑप्शन हमारे पास है चांदी पर, बी आपका है धान बुनी, सी आपका है जनी शिकार, डी आपका है सरहुल। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी जो है आपका जनी शिकार आपका सही उत्तर हो जाएगा। इसमें होता है क्या, महिलाएं मतलब जंगल जाती है और छोटे मोटे जो जानवर होते हैं उनका शिकार करके आती हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर सोलह नंबर जो हमारा बासुकीनाथ धाम जो है दुमका से कितने किलोमीटर दूर दूरी पर है? तो यहाँ पर देखिए जो हमारे पास ऑप्शन है पच्चीस किलोमीटर, बी आपका है तीस किलोमीटर, सी आपका है चालीस किलोमीटर, डी आपका है पचास किलोमीटर। तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? पच्चीस किलोमीटर आपका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं सत्रह नंबर, हठ विवाह किस जनजाति समुदाय में ज़्यादा प्रचलित है? पहला ऑप्शन हमारे पास है बिरहोर में। क्या होता है? बोला बापला जो विवाह होता है बिरहोर में होता है। हो जनजाति में अनादर विवाह होता है।
और सी आपका मुंडा और ऑप्शन नंबर डी जो आपका है ए बी दोनों है। तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी आपका ये भी दोनों आपका सही जवाब हो। हठ विवाह होता क्या है? इसमें क्या होता है, जो लड़कियां होती हैं तो ये अपनी प्रेमी के यहाँ है ना, प्रेमी के यहाँ जा कर के ज़बरदस्ती उनके घर में रहने लगती हैं, तो यही उनका हठ विवाह होता है जनजातियों में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं अट्ठारह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी सामाजिक अधिकार कर्मण्यवादी आयरन लेडी ऑफ झारखंड के रूप में जानी जाती है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा आपका, देख सकते हैं प्रेमलता अग्रवाल, बी आपका है दयामणि बरला, सी आपका नीरा यादव, डी आपका जमुना टुडू। तो यहाँ पर बी आपका सही उत्तर हो जाएगा, दयामणि बरला आपका सही उत्तर है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए, प्रेमलता अग्रवाल, इनको भी पद्मश्री सम्मान से नवाजा गया है। नीरा यादव के आप बारे में जानते हैं। जमुना टुडू को जो है क्या कहा जाता है? टार्जन लेडी भी कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं नाइनटीन नंबर, बोकारो इस्पात संयंत्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई थी? तो यहाँ पर देखिए ब्रिटेन, बी आपका अमेरिका, सी आपका है पूर्व सोवियत संघ और डी आपका है जर्मनी। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी आपका पूर्व सोवियत संघ सही उत्तर हो जाएगा। अच्छा, एक बार जो है ये पूर्व सोवियत संघ कहते किस देश को है, काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये पूर्व सोवियत संघ है क्या। तो ये जो है आपका रूस, रूस जो देश है इसी को जो है कहा जाता है पूर्व सोवियत संघ। और ये जो है बोकारो इस्पात में जो है स्थापना के बाद कब से उत्पादन शुरू हुआ था? तो उन्नीस सौ बहत्तर से बोकारो इस्पात संयंत्र जो है उत्पादन चालू किया था। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं बीस नंबर, केंद्र सरकार द्वारा धान की उन्नत खेती के लिए किस राज्य को कृषि कर्मण पुरस्कार 2018 से नवाजा गया है? तो झारखंड को। झारखंड जो हमारा है इसी को कृषि कर्मण पुरस्कार चावल की उन्नत खेती के लिए दिया गया है। अगला क्वेश्चन इक्कीस नंबर देख सकते हैं, कोलंबो श्रीलंका में आयोजित South Asian junior athletes champion में 100 मीटर बाधा दौड़कर झारखंड के किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? देख सकते हैं, पहला चंदा कुमारी, बी सपना कुमारी, सी आपका अमीषा कुमारी और डी आपका है प्रिया कुमारी। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा Sapna Kumari, option number B आपका सही उत्तर है। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन देखिए, जवाहरलाल पार्क झारखंड के किस जिले में है? पहला ऑप्शन हमारे पास है रांची, बी आपका हजारीबाग, सी बोकारो और डी आपका धनबाद। तो आपका जो है बोकारो में ये है जवाहरलाल पार्क और ये जो है झारखंड का सबसे बड़ा चिड़ियाघर है। झारखंड का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कौन सा है? तो आपको याद रखना है जवाहरलाल पार्क। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए तेईस नंबर, दसम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो यहाँ पर पहला ऑप्शन जो हमारे पास है कांची नदी, बी आपके पास दामोदर नदी, सी आपके पास स्वर्णरेखा नदी और डी आपका है अजय नदी। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? आपका आपका यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा कांची नदी, ऑप्शन नंबर ये आपका सही उत्तर है। चौबीस नंबर क्वेश्चन देखिए, कौन सा थाना राज्य का पहला स्मार्ट थाना बना है? तो राज्य का पहला स्मार्ट थाना देख सकते हो, ऑप्शन हमारे पास हजारीबाग, नगड़ी, चास, बोकारो और डी आपका कोतवाली थाना रांची। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? कोतवाली थाना रांची आपका सही उत्तर है। वीडियो का लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं पच्चीस नंबर जो कि हमारा है, राज्य सरकार किसके सहयोग से राज्य में मेथनॉल प्लांट की स्थापना कर रही है? राज्य में मेथनॉल प्लांट की स्थापना हो रही है किसके मदद से? पहला ऑप्शन हमारे पास है टाटा पावर, बी आपका है कोल इंडिया, सी आपका है यू आई सी एल और लास्ट आपके पास जो ऑप्शन है एच सी एल है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? आपका कोल इंडिया आपका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही उत्तर है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स भी वीडियो का बेनिफिट उठा सके, एग्जाम में बेहतर कर सके। और अगर आप वीडियो का pdf अगर चाहते हैं तो आप जो है हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में pdf इसका डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो हमारे चैनल के साथ जुड़े जुड़े रहिए। और जो भाई लोग अभी तक हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फिर बेल आइकन पे जरूर प्रेस करें, जिससे कि हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से प्राप्त हो सके। पूरा वीडियो।